इस क्वेश्चन में आपके सामने कुछ कटान का लिस्ट दिया और बोला है इस कटान को सॉल्ट एनालिसिस का जो ग्रुपिंग किया हुआ है उस ग्रुप में इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करना फ्रॉम जीरो टू सिक्स। तो ध्यान देना, आपको पता होना चाहिए कि सॉल्ट एनालिसिस में कटायन का ग्रुपिंग किया हुआ अक्सर लिस्ट मैं शेयर कर रहा हूँ, जिसमें ध्यान देना जो कटायन क्या क्या अपने पास अवेलेबल है। तो आपके पास एल प्लस थ्री है, अब चेक करो एल प्लस थ्री किस ग्रुप का पार्ट है, तो ये आपका थर्ड ग्रुप का पार्ट है, तो एल प्लस थ्री को हम थर्ड लिख सकते हैं। जो कॉपर प्लस टू है, कॉपर प्लस टू कहाँ दिख रहा है आपको, ग्रुप नंबर टू में, जिसको मैं टू बोल सकता हूँ। आपके पास देखना ना बैरियम प्लस टू कहाँ है, ग्रुप नंबर फाइव में, तो बैरियम के लिए हम ग्रुप फाइव लिख सकते हैं। कोबाल्ट कहाँ मेंशन किया हुआ, कोबाल्ट प्लस टू मेंशन किया हुआ, ध्यान देना कोबाल्ट प्लस टू मेंशन किया हुआ आपके पास ग्रुप नंबर फोर में, तो कोबाल्ट के पास हम ग्रुप नंबर फोर लिख सकते हैं। और एम जी प्लस टू क्या मेंशन किया हुआ है, तो M G plus two mention किया ग्रुप नंबर सिक्स में, तो यहाँ पे इसके सामने हम लोग सिक्स लिख सकते हैं। अब इसको आप अरेंज करें अकॉर्डिंग टू इंक्रीजिंग ऑर्डर, तो सबसे छोटा नंबर होगा कॉपर का यानी बी, बी के बाद होगा एल्युमिनियम थर्ड, देन बी के बाद ए, ए के बाद ध्यान देंगे चेक करेंगे तो थर्ड के बाद देखो फोर्थ किसका है, फोर्थ आपका कोबाल्ट का डी, डी के बाद आपका बैरियम फाइव यानी सी, और लास्ट में होगा एम जी यानी ई। तो आपका जो ऑप्शन वन है आपके कटायन को इंक्रीजिंग ऑर्डर में ग्रुप के अकॉर्डिंग यहाँ पर अरेंज किया हुआ है, तो ये आपका वन नंबर करेक्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन का। ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस एंड सॉल्यूशन। मूव करता हूँ लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे।